हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइव एड मेरे पैरे देश्वासियों हमारी यहां कहा जाता है जो जमीन से जितना जुड़ा होता है वो बड़े से बड़े तुफानों में भी उतना ही अड़ी रहता है कोरोना के इस कठीन समय में हमारा कृशिक छेत्र हमारा किसान इसका जीवन उदारन है संकट के इस काल में भी हमारे देश के कृशिक छेत्र ने फिर अपना दमखम दिखाया है साथियों देश का कुशिक खेत्र हमारे किसान हमारे गाउं आत्म निर्भर भारत का आधार है ये मजबूत होंगे तो आत्म निर्भर भारत के निव मजबूत होगी बीते कुश समय में इन खेत्रों ने खुद को अनेक बंदिसों से आजाद किया है अनेक मिथकों को तोड़ने का प्रयास किया है मुझे कई ऐसे किसानों की चिठिया मिलती हैं किसान संगरणों से मेरी बात होती हैं जो बताते हैं कि कैसे खेती में नएने आयाम जुद रहे हैं कैसे खेती में बडलावा रहा है जो मैंने उन से सुना है जो मैंने औरों से सुना है मेरा मन करता है आज मन की बात में उन किस किसानों के कुछ बाते जुरूर आपको बताओं। हारियाना के सोनिपत जिले के हमारे एक किसान भाई रहते हैं। उनका नाम है स्रीक कवरप चवहान। उन्होंने बताया है कि कैसे एक समय था जब उन्हें मंडी से बाहर अपने फल और सब्जियां बेचने में बहुत दिक् लेकिन 2014 में फल और सब्जियों को EPMC Act से बाहर कर दिया गया। इसका उन्हें और आसपास के साथिक किसानों को बहुत फायदा हुआ। चार साल पहले उन्होंने अपने गाउं के साथिक किसानों के साथ मिलकर एक किसान उत्पातक समु की स्थापना की। आज गाउं के किसान स्विट कौन और बेवी कौन की खेती करते हैं। उनके उत्पाद आज दिल्ली की आजादपूर मंडी, बड़ी रिटेल चेन तता फाइश्टार होटलों में सीधे सप्लाई हो रहे हैं। आज गाउं के किसान स्विट कॉन और बेबी कॉन की खेती से धाई से तीन लाख प्रती एकर सालाना कमाई कर रहे हैं। इतना ही नहीं। इसी गाउं के साड़ से अधिक किसान नेट हाउस बना कर, पॉली हाउस बना कर, टमाटर, खीरा, शिमला, मिर्च, इसकी अलग-अलग वरायटी का उत्पादन करके हर साल प्रती एकर दस से बारा लाख रुपिय तक के कमाई कर रहे हैं। जानते हैं इन किसानों के पास क्या अलग हैं। अपने फल सब्जियों को कहीं पर भी किसी को भी बेचने की ताकत है। और ये ताकत ही उनकी इस प्रगति का आधार है। अब यही ताकत देश के दूसरे किसानों को भी मिली है। फल सब्जियों के लिए ही नहीं अपने खेत में वो जो पैदा कर रहे हैं। धान, गेहूं, सरसों, गन्ना जो उगा रहे हैं उसको अपनी इच्छा के अनुसार जहां ज़्यादा दाम मिलें वही पर बेचने की अब उनको आजादी मिल गई है। साथियों, तीन-चार सार पहले ही महाराष्ट में फल और सब्जियों को EPMC के दायरे से भार किया गया था। इस बडलाव ने कैसे महाराष्ट के फल और सब्जी उगाने वाले किसानों के स्तिति बडली इसका उदान है। श्री स्वामी समर्त फार्मर्स प्रोडूशर कंपनी लिमिटेड एक किसानों का समूह है। पूने और मुंबे में किसान साथिक बजार खुद चला रहे हैं। इन बाजारों में लगभग सत्तर गाउं के साड़े चार हजार किसानों का उत्पात सीधे बेचा जाता है। कोई बिचोलिया नहीं। ग्रामिल युवा सीधे बाजार में खेति और विक्री की प्रक्रिया में शामिल होते हैं। इसका सीधाला किसानों को होता है। गाउं के नवजवानों को रोजगार में होता है। एक और उदारन तमिल नाडू के थेनी जिले का है। यहां पर है तमिल नाडू केला फार्मर प्रोडूस कम्पनी। यह फार्मर प्रोडूस कम्पनी कहने को तो कम्पनी है। हकीकत में ये किसानों ने मिलकर के अपना एक संभू बनाया है बड़ा लचिली विवस्ता है और वो भी पांचे साल पहले बनाया है इस किसान संभू ने लॉकडाउन के दोरान आसपास के गाउं से सेंकडो मेट्रिक्टन सबजियां फलों और केले की खरीदकी और चेनने सहर को सबजी कमबो किट दिया आप सोचिए कितने नव जवानों को उन्होंने रोजगार दिया और मज़ा ये है कि बिचोलियों न होने के कारण किसान को भी लाब हुआ वह भोगता को भी लाब हुआ ऐसा ही एक लखनव का किसानों का सम्हूव है उन्होंने नाम रखा है इरादा फार्वर प्रोडिसर इन्होंने भी लोगडाउन के दोरान किसानों के खेतों से सीधे फल और सब्जिया ली और सीधे जाकर के लखनव के बाजारों में बेची बिचोलियों से मुक्ति हो गई और मन चाहे उतने दाम उन्होंने प्राप्त किये साथियों गुजरात में बनास काठा के रामपुरा गाउं में इसमाइल भाई करके किसान है उनकी कहानी भी भहुत दिल्चस्प है इसमाइल भाई खेती करना चाहते थे लेकिन अब जैसी ज़्यादा तर सोच बन गई है उनके परिवार को भी लगता था कि इसमाइल भाई के मना करने के बावजूद इसमाइल भाई ने टाय किया कि वो तो खेती ही करेंगे इसमाइल भाई ने सोच लिया था कि खेती घाटे का सोधा है वही सोच और स्थित्री दोनों को बदल कर दिखाएंगे हैं उन्होंने खेती शुरू की लेकिन नए तरीकों से जिनकी क्वालिटी भावती अच्छी होती है इसमाईल भाई ये आलू सीधे बड़ी-बड़ी कम्पनियों को बेचते हैं बिचोलियों का नामों निशान नहीं और परणाम अच्छा मुनाभा कमा रहे हैं अब तो हुनोंने अपने पीता का सारा करजा भी चुका दिया है और सबसे बड़ी बात जानते हैं इसमाईल भाई आज अपने इलाके के सैकड़ों और किसानों की भी मदद कर रहे हैं उनकी भी जिनकी बदल रहे हैं साथियों आज की तारीक में खेती को हम जितना आधूनिक विकल्प देंगे उतना ही वो आगे बढ़ेगी उसमें नए-नए तोर तरीके आएंगे नए इनोवेशन जोडेंगे मनिपूर के रहने वाली विजय शान्ती एक नए इनोवेशन के चलते खुब चर्चा में है उन्होंने कमल की नाल से धागा बनाने का स्टार्ट अप शुरू किया है आज उनके innovation के चलते कमल की खेती और textile में एक नया ही रास्ता बन गया है ्छोपपश्यदे सकता है